नमस्कार दोस्तों, आज की इस नए वीडियो में आप जानने वाले हैं कि यूपी scholarship में अगर आप जो है रजिस्ट्रेशन कराए हैं और अपना रजिस्ट्रेशन संख्या भूल गए हैं तो आप अपना रजिस्ट्रेशन संख्या कैसे पता करेंगे। तो रजिस्ट्रेशन संख्या पता करने के लिए आप इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी देने वाला हूं, जो कि दोस्तों आप अपने मोबाइल से ही बहुत ही आसानी तरीके से अपना रजिस्ट्रेशन संख्या पता कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप सबसे पहले अपने मोबाइल या कंप्यूटर में ओपन कर लीजिएगा गूगल क्रोम। आपके पास जो भी ब्राउज़र हो आप अपने मोबाइल में उस ब्राउज़र को ओपन कर लीजिएगा। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद में आपको उस पर डाल देना है UP scholarship dot G O V dot in. इतना डाल के आपको सर्च पे प्रेस कर देना है। तो आप इतना डाल के सर्च पे जैसे प्रेस करेंगे तो आपको सबसे ऊपर वाले वेबसाइट पे क्लिक कर देना है, जो लिखा होगा scholarship dot U P dot G O V dot in. तो आपको इस वाले वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। तो आप इस वेबसाइट पे जैसे क्लिक करेंगे तो ये यूपी scholarship की ऑफिशियल वेबसाइट कुछ इस तरह का ओपन होके आ जाएगा। जो कि दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए लिखा होगा स्टूडेंट, तो आपको स्टूडेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और स्टूडेंट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखिए लिखा है रजिस्ट्रेशन, तो आपको रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आप रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे तो ये अगला डिटेल कुछ इस तरह का ओपन होके आ जाएगा। जो कि दोस्तों आप अगर एस सी एस टी या जनरल कैटेगरी के हैं तो आपको सबसे पहले वाले ऑप्शन पे यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा प्रे मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक अदर देन। और दोस्तों अगर आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर देखिए इतना ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा। और अगर आप अल्पसंख्यक से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर अगर अगर आप जो है हाई स्कूल या रहे हैं तो आपको प्रे मैट्रिक पर कर देना है। अगर आप जो है इंटरमीडिएट का कर रहे हैं तो आपको पोस्ट मैट्रिक इंटरमीडिएट पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों अगर आप बी ए बी एस सी का कर रहे हैं तो आपको पोस्ट मैट्रिक अदर देन पे क्लिक कर देना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद में ये अगला डिटेल कुछ इस तरह का ओपन होके आ जाएगा। जो कि दोस्तों ये जो है रजिस्ट्रेशन का फॉर्म ओपन होके आ गया है। जो कि दोस्तों आप ये समझ रहे होंगे कि ये तो रजिस्ट्रेशन करने का तरीका है। तो दोस्तों यहीं से जो है आप अपना रजिस्ट्रेशन संख्या प्राप्त कर सकते हैं, ढूंढ सकते हैं कि कैसे आपका रजिस्ट्रेशन संख्या मिलेगा। तो आप वीडियो में हिचकिचाइएगा मत, आपको मैं फुल प्रोसेस बताने वाला हूं। तो दोस्तों क्या करना है, आपको यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है जिला, तो आपको अपना जिला यहाँ से चूज कर लेना है। आपका जो भी जिला हो आप अपना जिला यहाँ से चूज कर लीजिएगा। और जिला को चूज करने के बाद में यहाँ पर देखिए लिखा होगा सेकेंड वाला स्टेप, शिक्षण संस्थान। तो आपको यहाँ से अपना शिक्षण संस्थान को चूज कर लेना है। और शिक्षण संस्थान को चूज करने के बाद में आपको जाति एवं समूह को अपना यहाँ से चूज कर लेना है। और चूज करने के बाद में तो दोस्तों यहाँ पर देखिए चौथा वाला ऑप्शन मिल जाएगा धर्म, तो आप यहाँ से अपना धर्म चूज कर लीजिएगा। और धर्म को चूज करने के बाद में यहाँ पर नाम यहाँ पर फिल कर लीजिएगा, जो लिखा होगा छात्र छात्रा का नाम। और दोस्तों नीचे लिखा होगा हाई स्कूल प्रमाण पत्र के आधार पर, जो भी आपके हाई स्कूल के मार्कशीट में आपका नाम हो आप अपना यहाँ पर नाम फिल कर लीजिएगा। और फिल करने के बाद में आपको अपने पिताजी का नाम यहाँ पर फिल कर लेना है। और पिताजी का नाम फिल करने के बाद में आपको अपने माताजी का नाम यहाँ पर फिल कर लेना है। और इसके बाद में अपना डेट ऑफ बर्थ, अपनी जन्मतिथि यहाँ पर फिल कर लेना है, जो आपके हाई स्कूल मार्कशीट में हो अपना यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ फिल कर लेना है और उसके बाद में आपको यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल जो भी हो आप उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। और सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर देखिए मेल सेलेक्ट किया है तो यहाँ पर देखिए विवाहित की स्थिति में यदि नाम में परिवर्तन है तो, तो दोस्तों अगर आप फीमेल करेंगे तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन शो होके आ जाएगा, हाइड जो हुआ है हाइड नहीं रहेगा, ये शो होके आ जाएगा। तो आपका जो भी हो आप यहाँ पर फिल कर लीजिएगा। और इसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए लिखा होगा हाई स्कूल उत्तीर्ण करने का वर्ष, तो आपका जो भी वर्ष हो आप अपना वर्ष यहाँ से चूज कर लीजिएगा। और उसके बाद में हाई स्कूल का बोर्ड, तो आपका जो भी, जो भी आपका बोर्ड हो, UP board, CBSE board, ICSE board, तो आपका जो भी बोर्ड हो अपना बोर्ड यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। और सेलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पर अपना अनुक्रमांक एंटर कर लेना है, फिल कर लेना है। और फिल करने के बाद में आपका हाई स्कूल का जो भी विद्यालय हो, जो भी विद्यालय का नाम हो, अपने विद्यालय का नाम यहाँ पर, पर पूरा फिल कर लेना है। और फिल करने के बाद में आपको नीचे देखिए लिखा होगा ऑप्शन मोबाइल नंबर, तो आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल करना है जो आपके आधार कार्ड से लिंक हो, आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए दूरभाषा नंबर लिखा होगा, तो आपको क्या करना है, आपको अपना मोबाइल नंबर ही यहाँ पर फिल कर लेना है। और फिल करने के बाद में यहाँ पर देखिए ईमेल आईडी लिखा हुआ है, तो आपको ईमेल आईडी फिल कर लेना है। और ईमेल आईडी को फिल करने के बाद में यहाँ पर स्वतः पासवर्ड, पासवर्ड डालें, तो आप यहाँ पर अपना पासवर्ड फिल कर लीजिएगा, जो कि दोस्तों पासवर्ड डालने का यहाँ पर तरीका बताया गया है। यहाँ पर देखिए पासवर्ड डालने की लंबाई छः से बारह वर्णों के बीच हो सकती है, कम से कम एक संख्या, एक बड़ा अक्षर, एक विशेष वर्ण शामिल करें। तो इसी तरह से जो है अपना पासवर्ड यहाँ पर फिल कर लीजिएगा। और फिल करने के बाद में आपको इस कैप्चे कोड को यहाँ पर फिल कर लीजिएगा। और फिल करने के बाद में आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आप सबमिट पे जैसे क्लिक करेंगे तो ये अगला डिटेल कुछ इस तरह का आ जाएगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में या कंप्यूटर में स्क्रॉल डाउन करते हुए थोड़ा नीचे आ जाना है, आपको सबसे नीचे आ जाना है। और नीचे आ जाने के बाद में यहाँ पर देखिए आपका रजिस्ट्रेशन संख्या शो होके आ जाएगा, आपका रजिस्ट्रेशन संख्या आपको मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए शो होके आ गया है। तो दोस्तों इसी तरह से जो है अपना यूपी scholarship का रजिस्ट्रेशन संख्या ढूंढ सकते हैं, फिर से प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं आप लोग इस वीडियो के माध्यम से समझ गए होंगे कि यूपी scholarship रजिस्ट्रेशन संख्या कैसे प्राप्त किया जाता है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।